गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल Competition News में। दोस्तों, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की पल पल की अपडेट आपके अपने चैनल Competition News के माध्यम से आपको दी जाती है। दोस्तों, इससे पहले वाली वीडियो में हमने डिस्कस किया था, अगर Passing Marks शिक्षक भर्ती के 60 और 65 परसेंट हो जाते हैं तो शिक्षक भर्ती की कट ऑफ क्या रहेगी। और दोस्तों, उसमें काफ़ी बच्चों के कमेंट आए कि अगर शिक्षक भर्ती के जो Passing Marks है पैंतालीस और चालीस परसेंट हो गए तो शिक्षक भर्ती की कट ऑफ क्या रहेगी। तो दोस्तों, इस वीडियो में जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी, शिक्षा मित्रों सबकी यहाँ पे कट ऑफ को डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं, हमारा चैनल 40 और 45 परसेंट का समर्थन नहीं करता, सिर्फ आप ही लोगों की डिमांड पे यह वीडियो बनाई गई है। तो दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उनहत्तर हज़ार भर्ती की प्रत्येक अपडेट सबसे पहले आपको अपने मोबाइल पे मिल जाएगी। दोस्तों, सबसे पहले तो चालीस पैंतालीस का जो आंकड़ा है उससे पहले आप लोगों को ये आंकड़ा भी जरूर देखना चाहिए। तो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में जो दोस्तों यहाँ पे शिक्षा मित्रों की संख्या है दोस्तों वो पैंतीस हज़ार और अगर चालीस पैंतालीस हो जाती है तो यहाँ पे तीस हज़ार शिक्षा मित्र आराम से दोस्तों पास हो जाएंगे। और दोस्तों तीस हज़ार में से मान लीजिए कि गुणांक लगा के यहाँ पे पच्चीस हज़ार सीटों पे यहाँ पे जनरल वाली सीट जो है शिक्षा मित्र आराम से ले लेंगे। यानी कि दोस्तों जो जनरल की जो बची हुई सीट है लगभग पैंतीस हज़ार में से अगर पच्चीस हज़ार शिक्षा मित्र यहाँ पे ले लेते हैं ये वाली सीटें, तो केवल जो बची हुई सीटें हैं जनरल की दस हज़ार रह जाएंगी। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं पूरी डिटेल। ये दोस्तों देख लेते हैं कि किस प्रकार से दस हज़ार सीटें जनरल की रह जाएंगी अगर चालीस पैंतालीस कट ऑफ हो जाती है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं डेढ़ सौ में से अगर कोई यहाँ पे फोर्टी फाइव परसेंट यानी कि दोस्तों नंबर लाया है तो उसके जो नंबर हो जाएंगे डेढ़ सौ में से लगभग sixty seven point five number हो जाएंगे। और 45 परसेंट अगर कोई कैंडिडेट यहाँ पे नंबर लेके आता है तो उसका गुणांक यहाँ पे 45 परसेंट आने पे 27 हो जाएगा। और अगर इसी प्रकार से अगर कोई व्यक्ति 60 नंबर लेके आया है डेढ़ सौ में से, तो यानी कि डेढ़ सौ में से 40 परसेंट और 40 का अगर हम 60 परसेंट निकालेंगे तो ये 24 हो जाएगा। यानी कि दोस्तों अगर गुणांक की बात की जाए फाइनल गुणांक में 27 नंबर जुड़ेंगे 45 परसेंट वालों के, और जो गुणांक है 24 हो जाएगा यहाँ पे 40 नंबर 40 परसेंट नंबर वालों के। दोस्तों अगर बात की जाए शिक्षा मित्रों की, अगर यहाँ पे हम एकेडमिक निकालना चाहें तो अगर हम यहाँ पे मान लेते हैं कि 60 60 60 परसेंट सभी में अगर शिक्षा मित्र लेके आते हैं और लेके आए भी होंगे इतनी मिनिमम, क्योंकि दोस्तों अपने टाइम पे हाई कट ऑफ की वजह से शिक्षा मित्रों की यहाँ पे नियुक्ति हुई थी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 24 नंबर यहाँ पे एकेडमिक हो रहा है। और अगर दोस्तों ओवरऑल बात की जाए यहाँ पे भारांक लगा के तो 45 परसेंट यानी कि एक जो शिक्षा मित्र मिनिमम भी नंबर लेके आता है दोस्तों और एकेडमिक उसकी 24 होती है तो उसका गुणांक यहाँ पे पहुँच जाएगा छिहत्तर नंबर। और 40 परसेंट अगर कोई भी शिक्षा मित्र भाई बहन अगर नंबर लेके आते हैं 40 परसेंट तो उनका जो गुणांक हो जाएगा दोस्तों तिहत्तर नंबर का, फाइनली जो गुणांक आएगा दोस्तों तिहत्तर नंबर का। और दोस्तों अगर आप लोग कहते हैं कि 45 परसेंट ही शिक्षा मित्र लाएंगे तो ये बिल्कुल बात गलत है। हो सकता है जो शिक्षा मित्र आराम से दोस्तों 55 और 60 परसेंट जो शिक्षा मित्र हैं वो आराम से दोस्तों 55 से 60 परसेंट के बीच में ही ज़्यादातर शिक्षा मित्र हैं। तो आप लोग ये मान के चलिए जो शिक्षा मित्रों का ओवरऑल जो गुणांक हो जाएगा वो 82 के आसपास दोस्तों हो जाएगा। और 82 के जब आसपास यहाँ पे हो जाएगा तो जितने भी यहाँ पे जनरल की सीटें पैंतीस हज़ार में से लगभग पच्चीस हज़ार दोस्तों जो शिक्षा मित्र हैं वो आराम से जनरल वाली सीट पे आ जाएंगे। तो अब दोस्तों अब दोस्तों देख लेते हैं, अगर जो भी कैंडिडेट यहाँ पे बिना भारांक के आ रहा है तो यहाँ पे देखने वाली बात है कि डेढ़ सौ में से अगर कोई 105 भी नंबर लेके आया और उसका जो मान लीजिए कि जो एकेडमिक है 25 है तो उसके जो टोटल जो गुणांक होता है दोस्तों वो होता है 67 और डेढ़ सौ में से अगर 120 भी लेके आता है तो उसका गुणांक हो जाता है तिहत्तर। तो आप लोग लगा सकते हैं अगर कोई जनरल का कैंडिडेट तिहत्तर एक सौ बीस नंबर भी लेके आया 80 परसेंट तो उसका गुणांक यहाँ पे तिहत्तर हो रहा है। और शिक्षा मित्र मिनिमम दोस्तों यहाँ पे अंक ला के भी उनका जो गुणांक है अस्सी के आसपास हो रहा है। तो ये वाली बात तो है रही दोस्तों की शिक्षा मित्र और जनरल का कैंडिडेट कितने आगे हुए। तो अब बात है केवल दस हज़ार सीटों की कि केवल दस ही हज़ार जनरल की दोस्तों सीट बचने वाली है। तो दस हज़ार अगर सीटें बचने वाली हैं तो इस पर गुणांक अगर निकाला जाएगा तो सत्तर से लेके दोस्तों बहत्तर के बीच में कह सकते हैं कि जो जनरल की कट ऑफ जाने वाली है। सत्तर से बहत्तर के बीच में अगर आपका गुणांक हो रहा है तो मान के चलिए दोस्तों सिलेक्शन के दोस्तों अच्छे चांस है, क्योंकि शिक्षा मित्रों की जो पद हैं वो भी भरने के बाद भी लगभग लगभग दोस्तों दस हज़ार सीटें बच जाएंगी। दोस्तों बात की जाए अगर ओबीसी की तो ओबीसी के अगर हम कट ऑफ की बात करें तो 68 से लेके 70 के बीच में यहाँ पे ओबीसी के जाने के चांस हैं। और दोस्तों अगर बात की जाए यहाँ पे एससी की तो एससी की जो कट ऑफ है दोस्तों वो 62 से लेके 64 के बीच में यहाँ पे रहने का दोस्तों अनुमान है। एसटी की बात की जाए तो दोस्तों एसटी की कट ऑफ यहाँ पे रहने वाली अट्ठावन से लेके बासठ के बीच में, और इतनी ही कट ऑफ रहने वाली है दोस्तों पीएच की। तो दोस्तों आप लोग मुझे बताइएगा आप लोगों को कैसी वीडियो लगी, और मुझे बताइएगा कि जो है अदालत से क्या कट ऑफ होनी चाहिए। तो इन सब बातों का मुझे इंतज़ार रहेगा। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। फिलहाल दोस्तों वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।